England women and South Africa women के बीच में जो तीसरा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला आज रात को 11 बजे से खेला जाएगा, कहाँ पे? काउंटी ग्राउंड डर्बी में। वेन्यू चेंज हुआ है तो वेन्यू में कैसा क्या होता है, रिसेंट मैचेस क्या क्या हुए हैं, डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे इसी वीडियो में। बट उसके पहले इस मैच का फाइनल अपडेट आपको मिलेगा हमारे Telegram चैनल पे, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाएंगे, एकदम ऊपर वाला जो पिन्ड कमेंट होगा ना, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक से डायरेक्टली आप हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं। अच्छा, अब बात कर लेते हैं वेन्यू स्टैट्स के बारे में। तो इस वेन्यू पे वुमेन्स टी ट्वेंटी ना नौ मैचेस खेले गए हैं। एवरेज स्कोर बैट फर्स्ट 135 का रहा है एंड सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 103 का रहा है। तो उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग ग्राउंड ये है भी नहीं, ठीक है। हाईएस्ट टोटल 180 फॉर 2 जो कि डोमेस्टिक मैच में बना था, साउदर्न वाइपर्स ने बनाया था। अब देखिए दोनों टीम्स का इस वेन्यू पे परफॉर्मेंस कैसा है। इंग्लैंड वुमेन सात मैचेस खेले हैं, पाँच जीते हैं और दो हारे हैं। और ये जो दो मैचेस हारे थे ना, वो ऑस्ट्रेलिया वुमेन के अगेंस्ट हारे थे, जो कि उनसे ज़्यादा स्ट्रांग है। हालांकि साउथ अफ्रीका वुमेन इस वेन्यू पे अब तक एक भी मैच नहीं खेले हैं। चलिए बात कर लेते हैं कुछ रीसेंट मैचेस के बारे में वुमेन्स का, जो कि इसी वेन्यू पे खेले गए हैं। England women and West Indies women के बीच में मैच हुआ था लगभग दो साल पहले, जहाँ पे 41 फॉर 3 एंड 42 फॉर 7 बना था। बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम नहीं, सेकंड करने वाला टीम जीता था चेस करते हुए। ये पाँच ओवर का मैच हुआ था बारिश के कारण, ठीक है। उसके पहले 28 सितंबर को और एक मैच खेला गया इन्हीं दोनों टीम्स के बीच में, जहां पे 166 फॉर 6 और 122 फॉर 9 टारगेट चेज नहीं हुआ, बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीता। एंड यही ट्रेंड लगभग आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे पेसर्स 6 विकेट तो स्पिनर्स 5 विकेट निकाले थे। उसके पहले 154 फॉर 6 जो फिर से चेज नहीं हुआ, पेसर्स 7 विकेट तो स्पिनर्स 4 विकेट निकाले थे। उसके पहले 151 फॉर 8 ये भी चेज नहीं हुआ, ठीक है। ये साढ़े चालीस ओवर के मैच कंप्लीट हुए थे, वो वाला फर्स्ट मैच को छोड़ के। पेसर्स 6 विकेट तो स्पिनर्स 8 विकेट। उसके पहले 163 फॉर 8 यहाँ पे भी चेज नहीं हुआ, बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीता, पेसर्स 6 विकेट स्पिनर्स 8 विकेट। उसके पहले 180 फॉर 2 ये डोमेस्टिक मैच था 20 ओवर का, जो चेज नहीं हुआ, पेसर्स 7 विकेट स्पिनर्स 2 विकेट। उसके पहले 151 फॉर 3 जो फिर से चेज नहीं हुआ, बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम जीता, पेसर्स 5 स्पिनर्स 4 विकेट। ये वाला मैच चेज हुआ था जो कि इंडिया एंड इंग्लैंड वुमेन के बीच था 2006 को, ठीक है। 107 फॉर 8 जो कि आसानी से चेज हुआ था, बट ये लगभग 15-16 साल पहले का मैच है। रिसेंट मैचेस देखेंगे तो यहाँ पे चेज नहीं हुआ है वुमेन्स के मैचेस में, ठीक है। ये जो मैंने 6 से 7 लास्ट के कुछ मैचेस वुमेन्स का उठा के देखा इस वेन्यू पे, वहाँ पे पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में 19 तो सेकंड इनिंग में 25 विकेट मिले हैं एंड यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स को 16 तो सेकंड इनिंग में 19 विकेट मिले हैं। तो सेकंड इनिंग में पेसर्स को एंड स्पिनर्स को मिले गए विकेट फर्स्ट इनिंग के मुकाबले ज़्यादा है। ये क्लियर कट आपको इंडिकेशन देता है कि सेकेंड इनिंग में चेस करना उतना आसान नहीं होता है इस वेन्यू पर, ठीक है।
उससे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube Channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली इस YouTube Channel को SUBSCRIBE करके हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा ना, यहाँ पे जाएंगे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक्स देखने को मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा इन ओरिजिनल लिंक्स पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे साथ हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे जुड़ जाएं, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट एंड बाकी जितने भी domestic men's, women's and international matches शुरू होने वाले हैं उनके फाइनल अपडेट्स वहीं पे आते हैं। तो kindly Telegram and Instagram channel पे जुड़ ज़रूर जाइएगा। डर्बी का वेदर फोरकास्ट अगर आप चेकआउट करेंगे आज का, तो अभी तो सनी है, बट अगर आप शाम का वेदर फोरकास्ट देखेंगे ना, क्योंकि वहाँ पे लगभग छः से साढ़े छः तक ये मैच शुरू हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे छः बजे मोस्टली क्लाउडी होगा, बट बारिश के चांसेस नहीं है। बारिश कब है? लगभग दस ग्यारह बजे से बारिश होगा, तो लगभग एक फुल फ्लेज्ड मैच आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। और हाँ, लगे हाथ हम ग्राउंड डायमेंशंस को भी चेकआउट करेंगे तो यहाँ पे क्लियर कट आपको दिख रहा है कि स्क्वायर का जो बाउंड्री है ना, यहाँ पे 72 परसेंट, सॉरी, 72 मीटर इस साइड का एंड 69 मीटर्स इस साइड का है। स्ट्रेट बाउंड्रीज बहुत ही ज़्यादा छोटा है, ठीक है। यहाँ पे 60 मीटर्स, यहाँ पे 59 मीटर्स, तो स्ट्रेट बाउंड्रीज को बैटर्स टारगेट कर सकते हैं। मिड विकेट के बाउंड्रीज कंपेरेटिवली ज़्यादा बड़ा है, यहाँ पे 76 मीटर्स जो इस साइड से लेफ्ट हैंडर बैटर बैटिंग करेंगे और इस मिड विकेट को टारगेट करेंगे, तो वहाँ पे लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ पे आउट हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी 72 मीटर्स है, यहाँ पे 71 और यहाँ पे 70। तो मिड विकेट के बाउंड्रीज में से ये सबसे ज़्यादा छोटा है, बाकी सामने वाला जो बाउंड्रीज है ना वो सबसे ज़्यादा छोटा है, ठीक है। अच्छा, इंग्लैंड के कुछ गिने चुने प्लेयर्स ना इस वेन्यू पे कुछ मैचेस ऑलरेडी खेल चुके हैं। जब जब ये इस वेन्यू पे मैचेस खेले हैं, फर्स्ट इनिंग में बैटिंग एंड बॉलिंग करते हुए कैसा परफॉर्मेंस किए हैं एंड सेकंड इनिंग में बैटिंग एंड बॉलिंग, अ, करते हुए कैसा परफॉर्मेंस किए हैं, वो मैं आपको इस सेक्शन में बताने वाला हूँ। डैनी वाइट इस वेन्यू पे छः से सात इनिंग खेल चुके हैं, बट सारे के सारे बैटिंग फर्स्ट करते हुए आए हैं और बैटिंग फर्स्ट करते हुए इनका रिकॉर्ड उतना खास रहा भी नहीं है कभी भी। 21 not out highest किए हैं, 17, 14, 11, 0। तो देखिए बैटिंग फर्स्ट करते हुए इस वेन्यू पे रिकॉर्ड इनका बिल्कुल अच्छा नहीं है। सेकंड बैटिंग इस वेन्यू पे इन्होंने एक बार भी नहीं किया है, इसलिए कोई स्टैट अवेलेबल है नहीं, ठीक है। हीदर नाइट बैटिंग फर्स्ट करते हुए 29, 42, 17, 25, डिसेंट। सेकंड बैटिंग में एक ही इनिंग खेले हैं, 4 रन बना के आउट हो गए थे।
सीवर छः रन एक विकेट, बैटिंग फर्स्ट करते हुए 82 रन एक विकेट, सात रन दो विकेट। तो first batting and second bowling में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। Second batting and first bowling में एक ही इनिंग था सात रन का, विकेट नहीं लिए थे, ठीक है। एमी जोन्स फर्स्ट बैटिंग में 25, 24, 55, आप देख ही सकते हैं कितने इंपॉर्टेंट है। सेकंड बैटिंग में दो इनिंग आया था जीरो एंड इलेवन का। डंकले इस वेन्यू पे फर्स्ट बैटिंग में फर्स्ट बॉल पे ही आउट हो गए थे, एक ही इनिंग खेले थे। सेकेंड बैटिंग में तीन not out किए थे। बाकी कैथरीन ब्रांट इस वेन्यू पे जब जब फर्स्ट बॉलिंग किए हैं एक ही इनिंग खेले हैं, एक विकेट निकाले थे। सेकंड बॉलिंग में दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट। तो सेकंड बॉलिंग में भी इनका काफ़ी अच्छा विकेट्स रहा है, प्लस बैटिंग से भी 25, 18 किए हैं, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। एस्ले स्टोन इस वेन्यू पे सेकंड बॉलिंग करते हुए देखिए दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तीन बार दो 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 विकेट निकाल चुके हैं और एक बार एक विकेट। हालांकि फर्स्ट बॉलिंग करते हुए एक ही इनिंग खेले हैं और एक विकेट निकाले थे। सारा ग्लेन का सेकंड बॉलिंग में, इनका भी सेकेंड बॉलिंग में दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, कितना कंसिस्टेंटली दो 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 विकेट निकाले हैं, ठीक है। और फर्स्ट बॉलिंग करते हुए और सेकंड बैटिंग करते हुए 25 रन्स भी किए थे। तो ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी कर लेते हैं, मुझे कहना चाहिए उल्टा, बॉलिंग के साथ साथ ये बैटिंग भी कर लेते हैं, ठीक है। बात कर लेंगे हेड टू हेड मैचेस के बारे में। तो इन दोनों टीम्स के बीच में अब तक 20 टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं, जहाँ पे 17 बार इंग्लैंड वुमेन एंड तीन बार साउथ अफ्रीका वुमेन जीते हैं। लास्ट पांच मैचेस में से चार बार इंग्लैंड वुमेन जीते हैं, तो इंग्लैंड वुमेन ही ज़्यादातर साउथ अफ्रीका वुमेन को टी ट्वेंटी मैचेस में डोमिनेट किए हैं। इस वेन्यू पे ये दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट एक भी मैच नहीं खेले हैं। रिसेंट कुछ हेड टू हेड मैचेस उठा के देखेंगे, देखिए तेईस जुलाई को एक हेड टू हेड मैच खेला गया था जो कि सेकेंड T20I था। वहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन को काफ़ी अच्छा स्टार्ट मिला था, 148 फॉर 6 किए थे, 151 फॉर 4 करके इंग्लैंड वुमेन टारगेट को चेस कर लिए थे। यहाँ पे ए बॉश टॉप ऑर्डर में 61 किए थे साउथ अफ्रीका वुमेन टीम की तरफ से, लारा गुडाल 42 किए थे, लॉरा वुल्वार्ट 21 किए थे, खाका एक विकेट, इस्माइल एक विकेट, ट्रायन एक विकेट, नेटी सीवर 47 रन किए थे, डैनी वाइट सेकंड इनिंग में 39, सोफी डंकले 23, एमी जोन्स नीचे आके फिनिश किए थे 20 रन not out के साथ, सारा ग्लेन दो विकेट, ब्रंट एक विकेट, एस्ले स्टोन एक विकेट एंड कैप्सी एक विकेट निकाले थे, ठीक है। उसके पहले और एक हेड टू हेड मैच खेला गया था जहां पे South Africa women batting first करते हुए सिर्फ 111 रन पे ही लगभग ऑल आउट हो गए थे। इंग्लैंड वुमेन आसानी से चेस किए थे। अब देखिए साउथ अफ्रीका वुमेन का टॉप ऑर्डर इस मैच में नहीं चला था, जहां पे कैथरीन ब्रंट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहा था। तो अगर आप इस मैच में ग्रैंड लीग में कैथरीन ब्रंट को सीवीसी ट्राई कर रहे हैं तो एक्सपेक्ट कीजिएगा ये ज़्यादा विकेट साउथ अफ्रीका वुमेन के टॉप ऑर्डर का ही लेने वाली हैं, ठीक है। तो एक ही टीम में साउथ अफ्रीका वुमेन टीम के टॉप ऑर्डर और कैथरीन ब्रंट को सीवीसी बना के मत लेके जाइएगा ग्रैंड लीग के हिसाब से, ठीक है।
बाकी उस मैच में वोल्वार्ड्ट मिडिल ऑर्डर में आके 55 किए थे बैटिंग फर्स्ट करते हुए, बॉश 18 किए थे, काफ़ी अच्छा टच में दिखे थे, प्लस एक विकेट भी निकाले थे पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए। खाका सेकंड इनिंग में आके तीन विकेट निकाल के गई थी। डंकले चेस करते हुए 59 की थी एंड इनिंग को एंकर किए थे। Heather Knight 24 not out, Brunt चार wicket, Ecclestone, Glenn and Sciver एक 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 विकेट निकाले थे। उसके पहले ट्वेंटी थर्ड फरवरी दो साल पहले एक मैच खेला गया था 123 for 8 and 124 for 4 जो कि साउथ अफ्रीका वुमेन ने चेस करते हुए जीता था। यहाँ पे सीवर का बैटिंग फर्स्ट करते हुए परफॉर्मेंस आया था, एमी जोन्स 23 किए थे, एस्ले स्टोन का दो विकेट सेकेंड इनिंग में, मारिजन काप 38 रन और दो विकेट फिलहाल नहीं है, खाका तीन विकेट फिर से एंड इस्माइल एक विकेट, ठीक है। उसके पहले South Africa women bat first किए थे, 85 पे ऑल आउट हो गए थे। इंग्लैंड वुमेन आसानी से चेस किए थे। सिर्फ ट्रायन का बैटिंग फर्स्ट करते हुए परफॉर्मेंस आया था, डैनी वाइट 27 किए थे चेस करते हुए, Heather Knight 14, Amy Jones 14, Nat Sciver bowling first करते हुए तीन विकेट निकाले थे। उसके पहले 160 फॉर 5 एंड 166 फॉर 4 ये भी साउथ अफ्रीका वुमेन ने ही जीते थे चेस करते हुए। Heather Knight while batting first 35 not out किए थे, सीवर 16, एस्ले स्टोन फिर से दो विकेट बट सेकेंड इनिंग में, ठीक है। सुनेलू 63, शबनम इस्माइल फर्स्ट इनिंग में डेथ ओवर में दो विकेट निकाल के गए थे। उसके पहले इंग्लैंड वुमेन बैट फर्स्ट किए थे 250 फॉर 3 और साउथ अफ्रीका वुमेन आसपास भी नहीं जा पाए थे। डैनी वाइट का 56 आया था, Katherine Brunt 42 not out, नीचे आके पावर हिटिंग किए थे प्लस दो विकेट, सीवर 33, एस्ले स्टोन एक विकेट एंड इस्माइल एक विकेट। अब देखिए इन दोनों टीम्स के बीच में जब जब हेड टू हेड मैचेस खेले गए हैं कौन से कौन से प्लेयर जनरली हमेशा ज़्यादा अच्छा करते हैं। हीदर नाइट का 31 का एवरेज है, नाइन इनिंग में 157 रन किए हैं। नेटी सीवर सात इनिंग में 120 रन किए हैं 17 के एवरेज से। कैथरीन ब्रंट दस इनिंग में नौ विकेट निकाले थे इस सीरीज़ के पहले, ठीक है। ये सारे के सारे जो स्टैट्स है अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सारे इस सीरीज़ के पहले है। यहाँ पे सोफी एस्लेस्टोन इस सीरीज़ के पहले चार इनिंग में पाँच विकेट निकाले थे वर्सेस साउथ अफ्रीका वुमेन, और नेटी सीवर नौ इनिंग में पाँच विकेट। साउथ अफ्रीका वुमेन के तरफ से तेरह इनिंग में एक सौ तिरासी रन बीस के एवरेज से ट्रायन ने किए थे। त्रिशा चेट्टी फोर्टीन इनिंग में वन एट्टी थ्री, फोर्टीन के एवरेज से, मारिजना काप नहीं है। इस्माइल चौदह इनिंग में ग्यारह विकेट निकाले थे, ट्रायन ग्यारह इनिंग में सात। अच्छा, सीधे बात कर लेते हैं दोनों टीम्स का playing 11 with batting order and players के रीसेंट फॉर्म के बारे में। डैनी वाइट पिछले मैच पे 39 किए थे, उसके पहले 0 33 ऐसा इनके रीसेंट फॉर्म रहा है। हर एक प्लेयर का रीसेंट फॉर्म आप ऐसे ही चेकआउट कर सकते हैं। डंकले पिछले मैच पे 23, उसके पहले 59, उसके पहले 107 जो डोमेस्टिक मैच में आया था, उसके पहले 22, ठीक है। तो काफ़ी कंसिस्टेंटली, सॉरी ये डोमेस्टिक मैच में नहीं वनडे मैच में आया था, वनडे इंटरनेशनल, ठीक है, जो कि साउथ अफ्रीका वुमेन के अगेंस्ट ही आया था, जो रिसेंटली खेला गया है। तो सोफिया डंकले को बहुत अच्छे पुश दे रहे हैं इंग्लैंड वुमेन के टीम एंड उनको चाहते हैं कि ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करें इनके नेक्स्ट स्टार हो, ठीक है। तो इसीलिए सोफी डंकले के ऊपर बहुत भरोसा कर रहे हैं एंड उनको चांसेस भी दिया जा रहा है। इनको अब as a differential captain vice captain बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी रिलायबल बैटर है, ज़रूरत पड़ने पे ये बॉलिंग से भी काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। अब तक ज़रूरत नहीं पड़ा क्योंकि टीम में ऑलरेडी सात से आठ बॉलिंग ऑप्शंस ऑलरेडी है, ठीक है। ब्रायन स्मिथ जो कि नंबर तीन पे बैटिंग कर सकते हैं, अगर इनको फिर से मौका दिया जाए तो इस मैच में, लास्ट मैच में दस रन जीरो विकेट, उसके पहले दो run zero wicket. Natty Sciver team के star batter and bowler allrounder है, ठीक है। बाकी हीदर नाइट काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं, सिर्फ ग्रैंड लीग में ही ट्राई कीजिएगा, स्पेशली अगर इंग्लैंड वुमेन का बैटिंग फर्स्ट हुआ तो, और कोलैप्स अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मतलब टॉप ऑर्डर से दो से तीन प्लेयर छोड़ रहे हैं तो ही हीदर नाइट को अपने टीम में लीजिएगा and as a vice captain try कर सकते हैं। एज कैप्टन मैं उतना सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि ये बॉलिंग बिल्कुल नहीं डाल रही, ठीक है। Amy Jones again batting first week, batting second में मैं फिर से इनको सजेस्ट नहीं करूँगा, हालांकि विकेट कीपिंग यही करेंगी तो स्टम्पिंग एंड कैचेस का पॉइंट्स आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मिया बाउचर बैटिंग फर्स्ट पिक क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग करेंगे, शायद इतना तक बैटिंग ना भी आए। कैथरीन ब्रंट दोनों ही इनिंग में इंपॉर्टेंट होंगी, बट बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ये चार विकेट एंड तीन विकेट निकाले थे, तो बॉलिंग फर्स्ट में एज अ कैप्टन आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने बोला, अगर आप इनको एज अ कैप्टन ट्राई कर रहे हैं अपने किसी भी ग्रैंड लीग के टीम में, तो उस टीम में साउथ अफ्रीका वुमेन टीम का जो टॉप ऑर्डर है, टॉप ऑर्डर से दो से तीन प्लेयर आप बिल्कुल छोड़ के जाइएगा। फ्रिया डेविस जो कि लास्ट मैच में खेले थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे, बट हाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं। Sophie Ecclestone and Sarah Glenn दोनों क्वालिटी स्पिनर हैं, दोनों ही मेरे टीम में होंगे। जब मैं टीम कॉम्बिनेशन बताऊंगा तब आपको दिख जाएगा, ठीक है। फ्रेया कैम्प है स्क्वाड में, मौका मिल सकता है, लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट है, एक अलग एंगल का बॉलिंग करती हैं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे। एलिस कैप्सी लास्ट मैच में तो मौका मिला था, देखना पड़ेगा इस मैच में मौका मिलता है कि नहीं मिलता है। केट क्रॉस लास्ट मैच चार विकेट निकालते हुए आ रही हैं, जो कि डोमेस्टिक मैच था, ठीक है। रिसेंटली पचास ओवर के डोमेस्टिक मैचेस में चार विकेट निकाले हैं, उसके पहले दो विकेट, तो पिछले दो जो मैचेस ये खेले हैं छः विकेट निकाल चुके हैं, रेड हॉट फॉर्म में हैं, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं अगर मौका मिला तो। इजी वोंग को भी मौका मिल सकता है, अब देखना पड़ेगा अगर ब्रंट को रेस्ट दिया जाता है तो इनके जगह इजी वोंग को मौका मिल सकता है, बिल्कुल, ठीक है। तो इस मैच में चेंजेस होंगे, इसीलिए फाइनल अपडेट आपको हमारे Telegram चैनल पर ही मिलेगा। बात करेंगे साउथ अफ्रीका वुमेन टीम के बारे में। इनके तरफ से लारा गुडाल एंड ए बॉश दोनों ओपनिंग करेंगे। ए बॉश का मैंने पिछले वीडियो में ही बताया था कि जो एटीन रन्स किए थे काफ़ी अच्छा टच में दिखे थे, प्लस ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हैं। स्मॉल लीग में as a differential pickup try कर सकते हैं। लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बाद बहुत लोग इनको लेके आएंगे, ठीक है। बाकी लारा गुडाल फोर्टी टू किए थे पिछले मैच में, इनको दिक्कत रहेगा जो कैथरीन ब्रंट का इन स्विंगिंग डिलीवरीज होता है ना उससे, ठीक है। तो फर्स्ट मैच में भी मैंने वही बोला था आपको Telegram चैनल में ऑडियो करके, एंड वही हुआ था। इन स्विंगिंग डिलीवरी से वो आउट हुए थे, एलबीडब्ल्यू हुए थे या फिर बोल्ड हुए थे, उतना मुझे याद नहीं, शायद एलबीडब्ल्यू हुए थे, ठीक है। बट कैथरीन ब्रंट अगर इस मैच में भी वो स्विंग शुरुआत में प्राप्त कर सकते हैं तो वहाँ पे लारा गुडाल को दिक्कत हो सकता है। सुने लूस बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, ना ही बॉलिंग कर रहे हैं तो उतने इंपॉर्टेंट होंगे नहीं। वोल्वार्ड कंसिस्टेंटली अपना परफॉर्मेंस दे रहे हैं, चाहे ओडीआई मैचेस हो चाहे टी ट्वेंटी मैच हो, तो इंपॉर्टेंट होंगे ये भी। मैग्नन डुप्रीज बैटिंग फर्स्ट करते हुए आप ट्राई कर सकते हैं। सी ट्रैन बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, इसलिए स्मॉल लीग के one of the safest pick होने वाले हैं। डेलमी टकर ग्रैंड लीग के पिक होंगे। Sinalo Jafta wicket keeper batter. Shabnim Ismail important होंगे, रीसेंट फॉर्म आप इनका देख ही सकते हैं। आयाबोंगा खाका पिछले चार मैचेस देखेंगे ना, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, ऐसे विकेट निकाले हैं। मासाबाटा क्लास ग्रैंड लीग के पिक होंगे, अगर आप इस्माइल या फिर खाका के जगह एक डिफरेंशियल बॉलर ट्राई कर सकते हैं, ट्राई करना चाहते हैं तो मासाबाटा क्लास को ले सकते हैं। बेंच में तुमी आपको दिख जाएंगे, मारिजाना काप नहीं है। नदन डिक्लार्क ये प्लेयर अगर आती हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी क्योंकि ये बहुत अच्छा बैटिंग कर सकती हैं, प्लस बॉलिंग से ओडीआई सीरीज़ जब चल रहा था काफ़ी कंसिस्टेंटली ये विकेट्स निकाल रही थी। बाकी नीचे और कोई खास है नहीं, मालाबा को मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा, त्रिशा छट्टी को भी नहीं। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में जाएंगे, आपको ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल पिक मिल जाएंगे सनोली जाफ्टा, या फिर स्मॉल लीग में भी थोड़ा सा अगर रिस्क लेना चाहते हैं, कब? जब इंग्लैंड वुमेन बॉलिंग फर्स्ट करेंगे। अब क्यों? अब देखिए, इंग्लैंड वुमेन अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो एमी जोन्स का बैटिंग ऑर्डर ऑटोमेटिकली काफ़ी नीचे है, तो उनका बैटिंग आएगा कि नहीं किसी को पता नहीं है। सेकेंड इनिंग में शायद इंग्लैंड के टॉप तीन के चार बैटर जो है वो ही रन चेस कर दे, तो इंग्लैंड वुमेन का अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है ना तो एमी जोन्स के जगह आप जाफ्टा के साथ थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, but again catching and stumping का पॉइंट्स एमी जोन्स ही देंगे, जाफ्टा कुछ भी शायद ना करे, ठीक है। तो इसीलिए जाफ्टा के साथ आप as a differential pick try कर सकते हैं जब इंग्लैंड वुमेन बॉलिंग फर्स्ट करेंगे। एंड यही सोच के हम इस वीडियो में टीम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं पहले कि इंग्लैंड वुमेन बॉलिंग फर्स्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में जाएंगे, वुल्वर्डॉट वाइल बैटिंग फर्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है और हम भरोसा करके ले भी सकते हैं। हीदर नाइट को मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा क्योंकि काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं नंबर पाँच पे। डंकले ओपनिंग कर रहे हैं डैनी वाइट के साथ, दोनों ही मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा टच में दिखे हैं एंड डंकले को टीम प्रमोट भी कर रहे हैं टॉप ऑर्डर में और वो काफ़ी अच्छा इनिंग को एंकर कर रहे हैं। टॉप ऑर्डर में इन दोनों में से डैनी वाइट अटैक करने वाली हैं और डंकले एंकर करने वाले हैं। तो जैसे ऑस्ट्रेलिया वुमेन के टीम में Beth Mooney and Alyssa Healy करते हैं कि हेली अटैक करते हैं और बेथ मूनी एंकर करते हैं, ठीक वैसे ही, ठीक है। तो आप as a differential vice captain ना डंकले को ट्राई कर सकते हैं। Magnan du Preez while batting first grand league में ट्राई कर लीजिएगा।
कैप से लास्ट मैच में पार्ट टाइम बॉलिंग किए थे, एज ए डिफरेंशियल पिक आप ट्राई कर सकते हैं, बट अगेन ये एमी जोन्स से भी नीचे बैटिंग करेंगे। बाकी ए बॉश देखिए 81% सिलेक्शन हो गया है, जिनका सिलेक्शन पिछले मैच में शायद 30-35% था। पिछले मैच में 61 किए थे, काफ़ी अच्छे टच में दिखे हैं दोनों ही मैच में, अब बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में, उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे, सीवर हमारे फर्स्ट पिक होंगे एंड ब्रंट हमारे सेकंड पिक हो जाएंगे। दोनों ही बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, स्पेशली अगर इंग्लैंड वुमेन का बैटिंग फर्स्ट हुआ, ब्रंट नीचे आके काफ़ी अच्छा पावर हिटिंग कर सकते हैं। हालांकि ब्रंट दोनों ही इनिंग में इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। बाकी नीचे आएंगे, ट्रायन को आप ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल के लिए हम थोड़ा सा बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई खास ऑप्शन बचा नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में एस्ले स्टोन हमारे फर्स्ट पिक होंगे, कभी भी आपको 2 से 3 विकेट निकाल के दे सकते हैं एंड डेथ में भी ये ओवर्स डालती हैं। बाकी थोड़ा सा नीचे आएंगे सारा ग्लेन, जो कि लेग ब्रेक बॉलिंग से दिक्कत देती हैं और काफ़ी क्वालिटी लेग ब्रेक बॉलर है, प्लस इनका बैटिंग एडवांटेज भी है। एस्ले स्टोन एंड ग्लेन दोनों ही काफ़ी अच्छे बैटिंग कर लेती हैं। अब देखिए 6 प्लेयर्स हमने इंग्लैंड वुमेन की तरफ से ले लिए हैं। अब यहाँ पे केट क्रॉस को मौका मिलता है या फिर इजी वोंग, इन दोनों में से जिनको भी मौका मिलेगा सीधे सीधे हमारे टीम में आ जाएंगे। फिलहाल के लिए मैं केट क्रॉस के साथ जा रहा हूँ। I am expecting कि इस मैच में केट क्रॉस को मौका मिलेगा क्योंकि ये आखिरी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबला है। यहाँ पे नदर्न डी क्लार्क को अगर मौका मिलता है वो भी हमारे टीम में सीधे सीधे आ जाएंगे। फिलहाल के लिए सी ट्रैन मुझे काफ़ी सेफ पिक लग रहे हैं, जो कि नीचे आके हिटिंग भी कर सकते हैं, प्लस बॉलिंग से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन देते हैं, ठीक है। फिलहाल हमारा स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बन रहा है जहां पे नंबर 3 पे बैटिंग प्लस बॉलिंग करने के चक्कर में कैप्टनशिप हमारे तरफ से ले जाएंगी नेटी सीवर, वाइस कैप्टन हम देंगे कैथरीन ब्रंट को, क्योंकि अगेन इस मैच में स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है इंग्लैंड वुमेन का तो बेहतरीन 3 से 4 विकेट वाला परफॉर्मेंस हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कैथरीन ब्रंट से। आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि मैंने डंकले या फिर उल्वर डॉट, इन दोनों में से किसी एक को वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। कैप्टन सभी का नेटी सीवर ही होने वाली है। जो भी हो फाइनल अपडेट आपको मिल जाएगा हमारे Telegram चैनल पे, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में एकदम ऊपर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। वहाँ पे जाके उस लिंक से हमारे Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं। बाकी दोस्तों इस कॉम्बिनेशन में अगर आप मुझसे पूछेंगे कि एमी जोन्स को भी हमें लेना है तो हम क्या कर सकते हैं, तो एक काम आप बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पे केट क्रॉस को मैंने एक्स्ट्रा लिया है, जिनका पता नहीं है खेलेंगे कि नहीं, उनके जगह आप सीधे सीधे सेफ पिक जिनका सिलेक्शन 92% है आयाबोंगा खाका के साथ जा सकते हैं एंड उनके जगह सीधे सीधे आप जाफ्टा के जगह एमी जोन्स को ले सकते हैं। फिर आपका कॉम्बिनेशन ऐसा बन जाएगा। इस कॉम्बिनेशन में भी कैप्टन वाइस कैप्टन हमारे लिए सेम ही होने वाली हैं, ठीक है।